hey guys, कैसे हैं आप? तो आज मैं आपको टिप्स दूंगी kitchen से related कि जैसे दूध ना उबले बाहर, साबुन को लेकर के, chawal को लेकर के। तो चलिए हम दूध पहले दूध niche Na lage उसके लिए मैं डालूंगी सबसे पहले एक घुट पानी डाल दीजिए, ज़्यादा कड़छी, फिर दूध डालिए। कोई भी दूध पैकेट वाला है चाहे दूसरे वाला। दूसरा टिप है मेरा दूध को लेकर कि कि दूध हमारा बाहर निकल जाता है जब भी हमें हम कुछ भी काम करते हैं। तो उसके लिए मैं लूँगी एक कटोरी, कोई भी कटोरी लीजिए, साफ़ सुथरी कटोरी हो, इस दूध के अंदर डाल दीजिए। अब आराम से आप गाइस अपना काम कर सकते हैं, चाहे हस्बैंड की परांठी बनाइए चाहे बच्चे का टिफ़िन तैयार कीजिए। दूध की तरफ आपको देखने की ज़रूरत भी नहीं है, आप देखेंगे दूध हमारा बाहर निकलेगा ही नहीं। बहुत ही अच्छा टिप है गाइस, ज़रूर फॉलो कीजिएगा इस टिप को। अगर आपको पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिएगा मेरा चैनल को, और अगर फेसबुक पर हो तो फॉलो कीजिएगा। देखिए गाइस, ये बहुत ही अच्छा टिप है, आप शायद यूज़ करते होंगे, नहीं करते हैं तो ज़रूर करिएगा। तो गाइस इसको कटोरी को पहले भी निकाल सकते हैं और बाद में भी निकाल सकते हैं, दूध आपका बाहर कभी नहीं निकलेगा, आप जितना मर्जी। तो गाइस यहाँ मैं लूँगी गेहूँ का आटा, देखिए तो ये टिप मेरा नेक्स्ट टिप है, आप इसको ज़रूर फॉलो कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएंगे मेरे टिप्स। तो ये गेहूँ का आटा है, मैं Diya बनाने के लिए ले रही हूँ। जैसे आगे हमारे फेस्टिवल सीजन आएगा, इस कई बार हम घर में जब पूजा पाठ ही होती है तो हम Diya लाना भूल जाते हैं मार्केट से, तो पंडित जी Diya मांगते हैं तो हम क्या करें, जब घर में पूजा के लिए ही चाहिए होता Diya तो कैसे करें, दिए तो हम लाए नहीं। तो आप घबराएं नहीं, परेशान ना होएं, गेहूँ का आटा हर घर में होता है। जो कनक की रोटी खाते हैं ना हम, वो वाला आटा लीजिए और उसको एक से दो चम्मच लगेंगे एक दिए में, नॉर्मल दिए में। अगर आपने पाँच दिए बनाने तो पाँच से दस चम्मच ले लीजिए और इस आटे को तैयार कीजिए। एक लोई लीजिए और देखिए सॉफ्ट करके अपने हाथ में हथेली पे बनाइए और लीजिएगा, इस तैयार हो गया हमारा Diya। अब मैं इसको जोत लगा करके भी बता देती हूँ। मैं Diya बाती लूँगी और पूजा वाली बाती लूँगी, उसके सेंटर में लगाऊंगी, ऊपर से देसी घी डालूंगी, आप सरसों का तेल भी डाल सकते हैं। तो लीजिएगा, इस तैयार है पूजा के लिए Diya हमारा। थर्ड टिप है मेरा Kapoor को लेकर के। जो Kapoor होता है ना गाइस, बालों में डेंड्रफ हो जाती है हमारे, और फिर या फिर हम खारिश ही कहीं बॉडी में ही हो जाती है, तो हम क्या करें, तब हमें समझ नहीं आता, हम कई इलाज करा लेते हैं। बालों में मेहंदी लगाते हैं, कई बार हम उस डाई कलर लगाते हैं, उसके बाद भी खारिश हो जाती है। तो ये Kapoor का तेल हमारे बहुत ही काम आता है। मार्केट में लेने जाओ तो हमें ये Kapoor का तेल मिलता ही नहीं है, तो क्यों ना घर में तैयार किया जाए। मैंने Kapoor को अच्छी तरह से शुद्ध Kapoor लिया है, आप मार्केट से सरस्वती वाला Kapoor आता है वो भी ले सकते हैं। मैं इस Kapoor को मैं नारियल का तेल ऐड कर दूंगी और अच्छी तरह से इस तेल को मिला लूँगी चम्मच के साथ पाउडर तैयार करके। अब मैं इसको ओवरनाइट भी छोड़ सकते हो, दो से चार घंटे पड़ा भी रहने दे सकते हो। आप इसको गर्म, हल्का गर्म तेल में भी डाल के लगा सकते हो, तैयार कर सकते हो अगर इमीडिएटली आपको चाहिए। तो लीजिएगा, इस तैयार है मेरा Kapoor का तेल। स्किन में लगाइए चाहे बालों में लगाइए, बालों की खुजली को मिटाइए। क्या तो नेक्स्ट टिप है गाइस मेरा साबुन को लेकर के। जो हमारे छोटे-छोटे pieces बच जाते हैं ना साबुन के, मैं उनको कद्दूकस कर लूँगी या फिर मैं इनके छोटे-छोटे pieces वैसे ही कटिंग कर लूँगी किसी भी सीज़र से। नन वैसे कद्दूकस कर लीजिए, सबसे अच्छी बात होती है। तो मैं इसको इकट्ठा कर लूँगी एक कटोरी में और जहाँ पे मैं इसका अंदर डालूँगी थोड़ा सा गर्म पानी, एक कड़छी दो आधा चम्मच जितनी भी क्वांटिटी है उसके हिसाब से आप डाल दीजिए। अब मैं इसको अच्छी तरह से मिला के पाँच दस मिनट के लिए छोड़ दूँगी। लीजिए गाइस, कितनी अच्छी हमारी पेस्ट तैयार हो गई है साबुन की। तो जहाँ मैं लूँगी न्यूज़पेपर या फिर बच्चे की कॉपी का कोई भी पेपर, किसी भी तरीके का कोई भी पेपर ले लीजिएगा गाइस। तो मैं ब्रश की सहायता से इस पेपर पे ये वाली पेस्ट लगा दूँगी अपनी साबुन वाली। तो जब ये एक साइड सूख जाएगी ना गाइस, तो मैं दूसरी साइड पे भी इसी तरीके से ये सोप लगा दूँगी। तो बहुत ही पेपर सोप बहुत अच्छा तैयार होएगा गाइस, बचे हुए साबुन से वो भी। अगर आपको पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। ये और, और आगे भी आने वाले चैनल में मैं बहुत सारे टिप्स दूंगी। जब जब मेरा पेपर सूख जाएगा तो अब मैं इसको अपनी मनपसंद कटिंग में कटिंग कर लूँगी, छोटे पीसेस बड़े पीसेस जैसे भी आपको चाहिए उस साइज़ के पीसेस कटिंग कर लीजिएगा। तो लीजिए गाइस, मैं इसको एक स्टैंड में डाल दूंगी, जब भी मेरे को ज़रूरत होगी बच्चे के बैग में डाल दूंगी, अपने बैग में सफ़र में जाऊंगी तो अपने साथ ले जाऊंगी। तो थोड़ा सा पानी में जहाँ पे लगाऊंगी। तो लीजिए गाइस, देखिए साबुन कितना पेपर सोप अच्छा हमारा तैयार हो गया है। आप ज़रूर लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। तो अगर गाइस आप पेपर सोप नहीं तैयार करना चाहते इस बचे हुए साबुन का, तो आप इसी की पेस्ट बना करके आप एक कोई भी लिक्विड वाली जो शीशी होती है ना उसके अंदर भर दीजिए इस पेस्ट को। और लीजिए गाइस, हमारा लिक्विड सोप तैयार हो गया। आप नई पेपर सोप तैयार करना चाहते हैं, अगर आपको पसंद आ रहे हैं मेरे टिप्स तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. अगर फेसबुक पर हो तो follow my channel and please comment जरूर करिए और शेयर कीजिए अपनी फैमिली फ्रेंड्स के साथ और अपने सभी के साथ शेयर कीजिए। तो नेक्स्ट टिप है गाइस मेरा चावल को लेके। अक्सर चावल में लाल कीड़े या फिर दूसरे सुसरी जो होती है वह वाइट वाली वो पड़ जाती है, तो उसके लिए हम बचाने के लिए तेज पत्ता डाल देंगे या फिर लौंग डाल देंगे। आपको मेरे ये कैसे लगे टिप्स मुझे बताइएगा ज़रूर। मैं फर्स्ट टाइम टिप्स डाल रही हूँ गाइस अपने इस ब्लॉग में। आपको पसंद आए लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.